लो नमस्क्राइब तो स्वागत है आपका केम गेमिंग जोन में और आज हम आचुके हैं माइंड करफ्ट के ब्रेंड न्यू सर्वाइबल वर्ल्ड में और पहली बात आप यह देखों कितनी अच्छी जगा स्पोन हुए पीछे ऐसा लग रहा किसी ने बहुत तगड़ा ब् पहले आजाता हूं फर्स्ट पर्सन में ओके तो काइच में आ चुका हूं फर्स्ट पर्सन में फिलाल आप देख तो जगा कितनी ज़्यादा मस्त है और आज से इसी वर्ल्ड में करने वाले ग्राइंडिंग स्टार्ट यानि कि आपको हमारा पहला पहला वर्ल्ड पता है वो वर्ल्ड में मैंने इतना ग्राइंड किया था और फोन तूटने की वैसे वर्ल्ड भी किया तिलाल ये शीप को मैंने मारके एक बूल ले लिए बना लेता हूं क्योंकि आपको पता है माइन का में रात कितनी ज्यादा खतरनाग होती है एक शीप और मिल जाए तो हमारे बैड का जुकाड हो जाए भाई मैं नीचे का आँग है क्या जगाए भाई ये वन पॉइंट एटिन में भूती तकड़ा अपडेट आया है भूती खतरनाग खतरनाग जगा आ चुकी है आपके ये क्या है अब यहां यहां प्रेट आर्यू रेविड ने भाई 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 एक शीप और मिल जाए ना मज़े आजए ऑके तो काई तो काई मुझे एक यहां पर शीप और मिल चाहिए इसको इमार्कर में वूड इगठी कर लेता हूं और अभी आइस में थोड़ी ना वूड इ कि दे उसी जगा पर मैं मिलने वाला हूं कर दो कर दो कर दो के तो काई सभी मैंने काफी सारी वूड़ी गठी कर लिया और फिलाल घर बनाने के लिए जगा ढूंड रहता हूं इधर देखो एंबरल तो काई इतनी रियर आइटम थे पहले लेकिन 1.18 में इतने रियर नहीं रहे चुके हैं यह नोर्मली कहीं भी नजर आयते हैं फिलाल मेरे पाइरन नहीं है जिससे मैंसे कलेक्ट कर सकता मैं अभी फिलाल जगा ढूंट रहा था घर बनाने कि मुझे यह जगा काफी ज़्यादा बढ़िया लग रही है फिलाल सामने के रूमिंपोटर नजर आ रहा वाई मैं अगमा ब्लोक वाव यह चैस्ट चैस्ट में क्या है वह एक गोल्ड की पिक एक दो हेलमेट जिस पर प्रोटेक्शन 3 एक्वाइफ इनिटी और अनब्रेकिंग लगी है दूसरे पर क्या है दूसरे वाले पर प्रोटेक्शन 2 काफी ठीक और फ्लिंट भी मिल चुक अब यहीं पर सो जाते हैं चलती ओके तो काई तो चुकी है सुभा मैं चैस्ट भी ले तो मेरे काफी ज्यादा काम आएगी यह चैस्ट को मैं ठीक से तोट रहा हूं ठीक है चैस्ट हमारे पास आ चुकी है और घर बनाने के लिए अब जगा जो मैंने डिटाइड करी थी यह वह क्रीपर था साइड में नजरी नहीं आया मेरे को आज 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 तेरी तो भटेगा तो गन पाउडर देके जाएगा मतदे तेरी गलती हो इस फ्लावर दिखू गाइस कितने जादा यहां पर फ्लावर बाया हूं पूरी यहां पर यह जगा काफी ज़्यादा सही लग रही है प्ले नहीं जगा बिल्कुल मैं सोच रहा हूं अपना घर यहीं पर बन करनाने का डिजाइन जो मैंने सूच रखा है दिमाग में सिंपल घर है और काफी ज़्यादा बढ़िया भी लगेगा कि दन करते हैं इसी एरिया में अपना घर बनाते हैं आज साथ कोई रिवर वगेरा होती तो ज़्यादा बढ़िया रहता यह शीप अभी अभी स्पोन वी बिटा तुझे मरना होगा यहां पर आए्छा कोंम मैं इसे एरिया में नहीं बिना रहा है मैं असफ Means इसे इरिया मैंने ज़्यादा देखाया था उस एồंडने में यहां से मिल जाएगा उसामने विलेज गई वेट सामने विलेज विलेज लूड़ते हैं उपर भाई क्या एरिया यह ओ इतनी एक्साइटमेंट गाइस क्या ही किसमता विलेज मिल चुका में विलेज को लूडते हैं पहले अब तो 100% में अपना गर यहीं बनाने वालों विलेज के आस पता भी क्या हो रहा है यहीं सेट कर देता हूं अब यहां पर भी देखते हैं थोड़ा लूटते हैं वह लूट है यहां कहीं पर गोलम चाचा आपको मरना पड़ेगा यार काइस क्रेजी वाली ट्रिक से बहुती खतरनाक ट्रिक है और जिससे गोलम चाचा को मुड़ाने वाले हैं पहले मैं एक जगा देख लेता हूं यह भी घर है कि इसको भी लूटते हैं उसके बाद गोलम चाचा का मटर करेंगे इसके आगे भी हैगा इस वेट वह वह नीचे भी फार्म बना रहा है इन्होंने जगा बुट तकड़ी तुट भी तगड़ी जगा यार उस से जाने के लिए मैं वहां से चलता हूं झाल वाइज भाए फ्राम तो तकड़ा है फार्म कहह रहा हूं विलिज बुट तकड़ा बना रहे हैं लोगों तो हैतना है यह वाला घर रहे गया तर लास्ट अभी लूटते हैं एक कर्येरा लास्ट इसको भी लूटते हैं कुछ है नहीं लूटने लायक तो क्या ही निकलते गोलम चाचा को मारते हैं फिलाल माँ उससे जो आयरन बिलेंगे उसके टूल से नहीं बनाने वाला मैं उसकी एक वोटर बकट बनाऊंगा क्योंकि वोटर बकट की बोचाला जरूरत है कहां गोलम चाचा अरे गोलम यह रहा है अब भागना ओ यहां पर काफी सारी हेवेल है वो पीछे भी है भाई कर जो मैं पहले गोलम से बच्टा हूं तीन गोलम अब फिलाल वह मेरे पीचे तो आयाने वह पहले है था फिलह लोम तो है और क्रिक लिन्ट काफी जादा बड़ा है उसको लूटते हैं गोलम को बारने के बाद ला मिदे हमी चलते हॐं भाल तो में ठर रहा है उससे हेलो वलम चाचा कहा हो गोलम चाचा अरे हो गोलम चाचा कहा हो पीछे ही है भागो भाई कहा है पूरा मेरे पीछे ही आ रहा है भाई भाग लो इसको मारूंगा तो सभी मैं इसना डर पोकते नहीं है तो पड़िया सी जगह पे चलते हैं कि यहां ठीक रेगा एक अबे अबे लग दो तीन चार ब्लुक ठीक है आजा गोलम का है पीछे ही नहीं आ रहा है जब मैं ब्लुक लगा के ओपर चड़ता हूं फिर उत्रें अब आया बहुत देर के बाद भागो अब भागना यहां लगाते हैं अब एक दो तीन चार ठीक है वे तीन की आईडी बहुत है यारी जोटा बच्चा है ओके तो गाइस फाइनली गोलम चचा मर चुका है और उससे हमें मिल चुके हैं तीन डायमेंड वाह क्या बात है लाल मैं यह वलाइनमेट पहन लेता हूँ अभी के लिए थोड़ी सी प्रोटेक्शन तो होगी इससे तीन डायमेंड के लिए हमने इसको मारा वा यहां पे मैंने लूटी कुछी एड़ना हमने को सोना है ठीक है तो अभी मैं उससे बनाऊंगा वोटर बकिट वोटर बकिट की बुचल लिमिट आए यहां पर फिजाल पर पहले उस आइलन की बनाने वाला वोटर बकिट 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 यह री ओके तो अपना काम होने बाता है अब सामने मुझे वोटर दिख रहा है थोड़ा से वोटर पास में जरूर होना चाहिए मैं इससे बना लूँगा अल्लि फिलाल मुझे यहां पर दिखा आयरन का ओर जिसे मैं ले लेता हूं फिलाल मावड की पिक एक्स क्यों तो उट रहा हूं इसे अच्छी खासी जब स्टोन की पिक एक्स हमारे पास है तो उससे तोड़ते हैं बस एक ही औरता नहीं है बाई काफी जादा है इसको ले लेते है हैं काफी तरह काम आने वाले हैं इसको स्मेल्ट करना पड़ेगा ओके तो गाइस मैंने वह और भी ले लिए हैं फिलाल यहां से चलते हैं बागे खुले ग्राउंड में जहां पर हम बनाने वाला अपना घर है फिलाल वोटर बखिट लेते हैं यहां से बढ़ते हैं आगे अब जल्दी से मैं खुला ग्राउंड दूरता हूं जहां पर मैं बनाने वाला हूं अपना घर पर पानी क्यों गिरा रहा हूं में बेक्याबत तमीजी हो रही है अब मेरे जाल से वह बोला एरिया ठीक रहेगा घर बनाने के लिए दूसी एरिया में चलते हैं अभी तो काईस मैं इसी एरिया की बात कर रहा हूं अपने घर बनाने के लिए यहां से विलेज भी काफी तरह पासा और रेंडर हो जाए बहुत अब तो फाइनल है बाई मैं यही बनाऊंगा विउ टकड़ा यार यहां से चंक्स बड़ाखे काफी मस वियो यहां से ले सकता हूं यही एरिया है भाई मैं यहीं बनाऊंगा यह बेल को करो उपर मरेको पीछे नदर आई थी यहां से ड़ड़ को उठा लो एक नमाइं पहले शवल बना लेता हूं एक बनाते हैं हम इसटोन की। कि इसको रखते हैं यह तो के तो काइस यह निए परने काफी जैदा अरियर करें क्लियर कर दिया एक्तम हेसे एर कर्दिय को अब मैं एपने घर की बिल्दिंग स्टाट करते हूं कैसा घर बनाने वाला सिंपल घर है और काफी जाता अच्छा है उसके लिए सबसे बहले ना मेरे को 12 12 करना पड़ेगा इसको यहां से स्टार्ट करते हैं वन कर थो करती है अब मुझे नीचे की चार और रियर और है और नीचे की चार लिलियर और सब्सक्री हम पूरा उसके बाद वीहां अगे तो गाइट अभी मैंने पूरा का पूरा एरिया क्लियर कर दियों फिलाल नीचे आपको जो बोक्स नजर आ रहा है यह साइड़ में वोल्स आजेगी मैंने एड़ायट का गड़ देर को एवान टू तूरी 345678 यह एड़ायट का एरिया हो जाएगा और साइड़ों में वोल्स आजएगी क्योंकि टैन बाइट का एरिया बड़ा हो रहा था फिलाल मैं इसको फ्लोर पहले ऐसे डाल देता हूं यह एक हमारा फ्लोर जाएगा यह बेस्मेंट में टोटल यह तीन के रोंगे एक बेस्मे आपके तो फिलाल यह फ्लोर हमारा रेडी हो चुका है वह पूरा का पूरा एक स्टैक लग गया और हैसरो मिरको काफी ज़्यादा वुड़ चाहिए यह क्योंकि तीन फ्लोर जाएंगे अब मैं इसकी वोल्स बनानी स्टार्ट कर देता हूं रूप जाओ वोल्स का है ऐसा ही कर देते हैं इसको पहले टोटल अब करें अब अब कर दो चुक्त है और कर दो चुकिए तो दो बोल के हाइट अब उसके ओपर मैं लगाने वालों है प्रिज लोग कि इसको भी लगाना दो लोग की हाइट में इसकी कर दूंगा ओके वोल्स हो चुकी है कम्प्लीट यह भी खाली चार के हाइट हुई है अब इसके उपर अभी मुझे एक लियर रोड लगाने पड़ेगी जो की होने वादी हमारा में फ्लोर और साइडा में चोड़े हैं आपर मैं डर्ट भर दूंगा अब इसको भर देते काफी सारी डर्ट है हमारे पास वैसी अभी तो काफी जादा अजीब लग रहा होगा लेकिन जब पूरा कंप्लीट हो जाएगा तब काफी जादा मस्त लगने वाला है यह होगा अब मुझे य दीने वाले यहां से इंटर्स रपते हैं इसकी मेंटर्स उसके बाद है हुआ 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 है कि एक ब्लोग की बाउंडरी ओर लगा देते हैं आपके जालना मुझे यहां पर तोर्च लगानी पड़ेगी रात हो रही है और ना मॉक्स पॉन हो जाएंगे आपके दिर्बाद स्टिक पढ़ी है कोल भी पढ़ा है कोल को अंदर डालते हूं थोड़ा सा कोल मैं ले लेता इतने गोत्रेवा तोर्च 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 चल्दी से नीचे तोर्च रखा जाता हूं और ना मॉक्स पॉन हो जाएंगे आके दिमाग खाजिए ठीक है अब इस हुबा होती है उसके बाद काम करते हैं जल्दी से एक चपकी ले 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 जाएं आपे ओके यह हो चुकी है च मैं पर सोच रहोगा मैं कर क्या रहा हूं इस फाल्ट हुए लेकिन जब बनने गाना उसके बाद आपको बता लगेगा यह यह दो दो ब्लोग की में इसकी बाउंडरी हो जाएगी फ्लॉर की आए है ओक तो यह हो चुका है यह हमारे बेशमेंट की एंटरेंस हो जाएगी ठीक है यह बेसमेंट खाली यह हमारा स्टोरेज रोंभ रहेगा यहाँ भी हमारी चैस्ट रहेगी में जो मेरी प्लैनिंग है बाकि इसको डेकोरेट और अभी हम करेंगे आप करते हैं हमारे ग्राउंड फ्लोर का काम मुझे चाहिए थोड़े से लोग एक स्टैक है मेरे पास पिलर बनाऊंगा मैं इससे कुछ बढ़िया डिजाइन बनाने का सोच रहा हूँ तो पिलर मुझे यहां से बनाने है यानि की एक दो तीन चार पांच फिर एक दो तीन चार पांच टोटल ददद फ्लोग लगेंगे ओके तो गाइस अभी थोड़ी फूड़की कमी होगी ती जो मैं ले आया था उसके बाद देखो भी कुछ ऐसा स्ट्रक्चर बना अब करते ह इसके आगे का काम सबसे पहले मैं करने वार हो यहां से वह इसकी बनानिये टोटल हमारे बास कितने फ्लोर हो चुकी है तीन हो जाएंगे एक बेस्मेंट एक ग्राउंट और एक में उसके ओप जहत हो जाएगी तभी आगे का काम करते हैं स्टार्ट में से ले लिए सामान मै पहले फिलाल ले लेता हूं अभी कोबल स्टोन वोड कोई का मलें इस वोड को अंदर अधे ठेक है ने तरह को बस्टोन है एक काम करते हैं थोड़ी सी गे और ले लेते हैं अभी अभी बताता हूं क्यों अब इसके बीच में कितना गैप है 1 2 3 4 5 6 7 8 ठीक है यानि 1 2 3 4 और 4 इन दो ब्लोक पर होने वाला है हमारा तो ठीक है यहां पर हमारा ड़ राएगा अब यहां पर मैं लगाने वाला है वोड वान टू ए ठीक है यहां पर भी लगाते थे वान डू और मुझे इसके उपर भी लगानी है यह लग गया यह लग गया इसके बाद यह ऐसे ठीक है यहां पर हमारा डूर आजएगा उसके बाद मेरी एक्स कहां गई बाई एक्स मेरी टूट चुकी है सुरी कोई नहीं अभी इसको कर देंगा आप यहां पर हमको लगा देते इस रहात हो गया पहले सुझाते हैं उसके बाद सुबा करेंगे काम बिदक में और बिदक में वा दा क्वा पर हमने सुझे अभी एक्स की देंगए कंपा में क्वासिएगा वी की। यहां टीग रहेगा अब इस उपर के फ्लोरिंग का काम करते हैं जल्दी से कि अब के तो गाइज यहां का वाम की हो चुगा है मतलब नीचे के फ्लोर के लिए हो जाएगी वह रूफ और उपर के फ्लोर के लिए फ्लोर ही रहेगा सता सा लोजिक मैने बताई यहां कि टॉर्च लगा देते हैं लेहीं दोनों यही पर लगा देते हैं है एक है बीचेरी में ट्रैप दॉर और यही पर लगाने वो हो फी लगाएंगे ऊपर का यहां पर वी सेम मेरे कॉपललस्टोन ज्यादा ब्लेटल रहेगा कोबल्सोन ही लगाना वे बैटर रेगा इसले में कोबल्सोन ले लेता हूं मुझे ले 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 किन हाँ घर हमारा घर हो चुए कंप्लीट मतला पूरी तरह कंप्लीट तो नहीं हुए लेकिन हाँ घर हमारा हो चुए कंप्लीट अब इसमें रहता है बस डेकोरेशन का काम चुकि मैं करूंगा अगली वीडियो में फिलाल अभी आपको तूर करवा देता हूं सबसे बहले हम यहां से अगर के अंदर चलेंगे यह विंडोस वगएरा रहा कि यहां अनकंप्लेट इसकी डेकोर मैं अपना क्राफ्टिंग रूम ब्नाओ लेकिन यह वडिवर फ्लोर में तो पूरा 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 जितना भी काम करेंगा यहां पर आप देखके वैल्क कर्णी बना रखिए वीडियो मिलेगा इस से जो कोजर मैंने बना यह वालग मैंने इस तरह का वीउ लेने के लिए ब करता हूं चंक्स बढ़ा के इसको देखने की तो गाइस अभी फिलाल मैंने थोड़ी सी चंक तो बढ़ाएं हैं लेकिन बारिश की वे से कुछ खास नचर नहीं आ रहा है जब बारिश अटेगी तब व्यू लेके देखने यहां से कितना अच्छा लगता है उससे एड़ा वि यहां से भी हम काफी जादा व्यू ले सकते हैं लाल यही हमारा है घर आपको कैसा लगा कमेंड में जरूर बताना अगली वीडियो में इसकी करेंगे डेकोरेशन मतलब जो भी हमारी माइंड़ी वीडियो है इसकी डेकोरेशन के उपर आएगी हो सकता है मैं उसको ओफ अगली वीडियो में आपको पता लग जाएगा पिजाल आपको घर कैसा लगा मुझे कमेंड में जरूर बताना आज की वीडियो को बस यहीं पर हमेंड करने वाले हैं ओके तो काइस बस आज किस वीडियो को बस यहीं पर हमेंड करते हैं अगर आपको वीडियो अच्छी ल झाल झाल